ई-मीडिया वेब एंड एप के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज आपको इस वीडियो में हम सिखाने जा रहे हैं कि किस तरीके से आप अपनी पुरानी पोस्ट को डिलीट कर सकते हैं। अगर हो सकता है आपके news portal में स्पेस ज़्यादा फुल हो गई हो, या जो आपकी होस्टिंग का जितना स्पेस है वो आपने फुल कर दिया हो, या ज़्यादा ज़्यादा लोड होने के कारण आपकी वेबसाइट स्लो हो रही हो। क्या होता है कि न्यूज़ भाई कोई साल भर पुरानी या छः महीने पुरानी न्यूज़ तो आपके पोर्टल पर पड़ेगा नहीं, तो ऐसी स्थिति में उस न्यूज़ का जो डेटा है वो जो बाहर है हमारी वेबसाइट की स्पीड को स्लो करता है। तो अगर आपको उसको डिलीट करना है तो क्या प्रोसेस होती है, कैसे करते हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। जिससे क्या होता है, पुरानी जो ज़्यादा लंबे समय की पुरानी न्यूज़ हो गई है उसको अगर आप डिलीट करते रहेंगे, वो जितना भी डेटा आपने उसमें डाला है, फ़ोटो, इमेजेस, वो डिलीट करते रहेंगे तो उससे आपकी स्पीड मेंटेन रहेगी। तो चलिए सबसे पहले आप क्या करते हैं, पहले मैं बता देता हूँ कि नॉर्मली हम क्या करते हैं। पोस्ट पे जाते हैं, ये पोस्ट पे ऑल पोस्ट पे क्लिक करते हैं। अब ऑल पोस्ट पे क्लिक करने के बाद में जितनी हमारी पोस्ट हमारी वेबसाइट के ऊपर डली है, देखिए ये सारी आ जाती है। तो अब आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ ऊपर की तरफ जाना है। देखिए यहाँ पे सारे फिल्टर दे रखे हैं, सारे फिल्टर दिए हुए हैं। तो यहाँ पे देखिए ऑल डेट्स का ऑप्शन है। ऑल डेट में जाके आपको देखिए जितने महीनों की आपकी खबरें डली हुई है वो सारी यहाँ पे दिख रही है, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, है ना। तो आप चलिए मैं आपको एग्जांपल के तौर पे बताता हूँ, हम मार्च सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे ही मार्च मार्च सिलेक्ट किया तो सिलेक्ट करते ही कुछ नहीं होगा, यहाँ आपने मार्च सिलेक्ट कर लिया। यहाँ से अगर आप चाहें तो किसी पर्टिकुलर कैटेगरी के आप समाचार सिर्फ डिलीट करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। तो अभी हम मार्च में बस 2020 में जाके जैसे फिल्टर करते हैं, यहाँ पे देखिए फिल्टर का बटन पे क्लिक करते हैं तो सिर्फ ये मार्च 2020 की जितनी खबरें थी वो सभी आ गई हैं। ठीक है, हम फरवरी 2020 पे क्लिक करके फरवरी 2020 की खबरें निकाल लेते हैं। अब देखिए ये फरवरी 2020 में इतनी खबरें लगी थी। अब इसमें एक खबर को हम डिलीट करते हैं। जैसे मान लीजिए आप इसी तरह से डिलीट करते हैं कि जैसे यहाँ से ये पोस्ट पे क्लिक करा, त्रिलोक प्रजापति, ये वाली खबर को हम डिलीट करते हैं। देखिए यहाँ पे ट्रेस का बटन रहता है। अब आपने यहाँ ट्रेस किया, ट्रेस करने के बाद ये खबर यहाँ से हट जाएगी। लोडिंग चल रहा है, थोड़ा स्पीड का इशू है नेटवर्क का। ठीक है, ये खबर यहाँ से हट चुकी है। अब हटने के बाद ये खबर कहाँ जाती है, ये खबर चली जाती है ट्रेश में। ये देखिए यहाँ पे ट्रेश का ऑप्शन है, तो ट्रेश के अंदर चली जाती है। मतलब ये खबर ये लिस्ट से डिलीट हुई है, अभी वेबसाइट से डिलीट नहीं हुई है। तो इस खबर को परमानेंटली हमको डिलीट करना हो तो देखिए यहाँ पे खबर के नीचे लिखा हुआ रहता है परमानेंटली डिलीट, तो इसको हम यहाँ से परमानेंटली डिलीट कर दें। अगर ज़्यादा खबरें हैं तो आप उसको एक साथ यहाँ से सिलेक्ट करके बल्क डिलीट भी कर सकते हैं, पर यहाँ से अभी मैं आपको सिंगल डिलीट बता रहा हूँ।
अब ये खबर आपने डिलीट कर दी, पर दोस्तों यहाँ से भी आपने जो खबर को डिलीट करा है वो खबर की एक फ़ाइल डिलीट हुई है, पर जो मीडिया है, मतलब उस खबर के अंदर जो आपने फ़ोटो यूज़ करे थे वो फ़ोटो डिलीट नहीं हुए हैं। और मुख्य जो लोड होता है वो फ़ोटो का ही होता है वेबसाइट के ऊपर। फ़ोटोज़ के कई सारे कॉपी बनते हैं, मोबाइल रिस्पॉन्सिव होने के कारण अलग-अलग साइज़ में उन इमेजेस को डुप्लीकेट कर लिया जाता है system द्वारा। तो आपको उस इमेज को डिलीट करना है। अब उस इमेज को डिलीट कैसे करना है, तो आपको देखिए यहाँ पर आप लेफ्ट हैंड साइड पर देखेंगे मेन्यू में, तो ये मीडिया का ऑप्शन है। जैसे ही आप मीडिया पे क्लिक करेंगे तो आपकी वेबसाइट पर जितने फ़ोटोज़ अपलोड हुए हैं, जितने मीडिया फाइल्स अपलोड हुई है, वो सारी आ जाएगी। ये देखिए सारी फाइल्स आपको यहाँ पे शो होने लगी हैं। अब आपको क्या करना है, सेम उसी तरह से यहाँ पे भी एक फ़िल्टर दे रखा है, ऑल डेट में जाके आप क्या करेंगे, फरवरी 2020, जैसे मैंने फ़िल्टर कर लिया पुरानी न्यूज़ को। अब देखिए एक ये फ़ोटो मुझे जैसे डिलीट करना है, तो मुझे क्या करना है, इस फोटो पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद यहाँ नीचे की तरफ देखिए लिखा हुआ है परमानेंटली डिलीट, तो ये परमानेंटली डिलीट पे मैंने क्लिक कर दिया। अब यह फ़ोटो यहाँ से परमानेंटली डिलीट हो चुकी है। एक बार फिर से आपको करके बताता हूँ कि देखिए जैसे ये फ़ोटो जैसे यहाँ पे दो बार डली है, हमको इन चीज़ों का भी ध्यान रखना है, जो जो फ़ोटो हम दो दो तीन तीन बार डाल देते हैं उनको भी हमको डिलीट कर देना है। तो देखिए जैसे ये दो फ़ोटो हैं, इस फ़ोटो पे मैंने क्लिक किया, ये फ़ोटो यहाँ ओपन हो गया। अब ये फ़ोटो के नीचे देखिए यहाँ, यहाँ पे हम देखेंगे थोड़ा सा स्क्रॉल करके ये लिखा है डिलीट परमानेंटली, तो ये अब हमारे साइट से परमानेंट डिलीट हो चुकी है। तो दोस्तों ऐसी स्थिति में आपको जितने फ़ोटो हैं जो पुराने हो गए, अब आप अगर चाहते हैं इनको एक साथ बहुत सारे डिलीट करना है तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है बल्क सिलेक्ट, तो आप क्या कर सकते हैं, एक एक को ऐसा करके बल्क सिलेक्ट पे पहले क्लिक कीजिए, फिर सारे फोटो जो जो डिलीट करना है उन सभी पे इस तरह से क्लिक कर लीजिए और क्लिक करने के बाद में देखिए डिलीट परमानेंटली, तो आप जैसे ही डिलीट परमानेंटली पे क्लिक करेंगे तो ये सारे फोटो एक एक करके डिलीट हो जाएंगे। अब दोस्तों इससे क्या होगा, ये डिलीट करने की प्रोसेस मैंने आपको बता दी है। इस तरीके से आप न्यूज़ डिलीट कर सकते हैं। इस तरीके से आपके क्या होगा, ये सारे फ़ोटोज़ यहाँ से हट जाएंगे तो आपकी होस्टिंग की मेमोरी पे लोड भी कम हो जाएगा, इसका जितना इन फ़ोटोज़ के डुप्लीकेट इमेजेस बन रहे हैं उनके भार भी कम हो जाएंगे और वेबसाइट की स्पेस भी बनी रहेगी और स्पीड भी बनी रहेगी। तो दोस्तों I hope आपको समझ में आ गया होगा कि पोस्ट डिलीट किस तरीके से करना है और पोस्ट डिलीट करने के बाद आपको मीडिया भी डिलीट करना है। तो दोस्तों इस तरीके से न्यूज़ और न्यूज़ डिलीट की जाती है, पोस्ट डिलीट की जाती है, स्पेस खाली की जाती है। तो I hope आपको वीडियो समझ में आ गया होगा, पसंद आ गया होगा। अगर आपको और भी कुछ टॉपिक के बारे में जानना है, सीखना है किस तरीके से किया जाता है, तो आप हमारे Facebook page e media web and app पे सर्च करके वहाँ पे हमें मैसेज कर सकते हैं कि किस तरीके से आपको क्या नई चीज़ सीखना है। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.